Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक अ राशि रीडिंग लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि आने वाला जो महीना है यानी कि अप्रैल का जो महीना है वो हम सभी लोगों के लिए कैसा रहेगा, कैसी रहेगी हमारी पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ और क्या कुछ guidance है हमारे लिए। सो, ये जो रीडिंग है राशियों के आधार पर होगी, इसलिए फटाफट से अपनी राशि का पता कर ले। और बहुत से लोगों का सवाल होता है कि नाम की राशि से रीडिंग देखनी है या फिर जन्म की राशि से, आप दोनों से ही ये रीडिंग देख सकते हो। इसके अलावा कोई जानकारी आपको चाहिए गाइज तो आप सीधा जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसे जाकर चेक करें, वहां पर सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। आपको पेड पर्सनल रीडिंग्स चाहिए, फ्री tarot कार्ड रीडिंग्स चाहिए, सभी की जानकारी वहां पर है। साथ ही साथ क्रिस्टल्स की भी जानकारी वहीं पर आपको मिल जाएगी। आप चाहे तो मुझे मेल कर सकते हैं और चाहे तो जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं वहां से भी आप जुड़ सकते हैं। एंड अगर आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं रेमेडीज शेयर करती रहती हूँ, जो भी रेमेडीज आप लोगों को चाहिए होती हैं वो। ओके, तो रीडिंग हम शुरू करेंगे, देखेंगे आज क्या कुछ आने वाला है हमारी रीडिंग में। और या धन्यवाद कहेंगे यूनिवर्स को फॉर एवरीथिंग। <laughs> ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। All the best. Hey guys, तो अगर आपकी राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, तो चलिए देखते हैं कि अप्रैल का महीना कैसा रहेगा आप सभी लोगों के लिए। ऑल राइट, पहला कार्ड यहाँ पर आया है knight of wands. Okay guys, तो अगर आपने किसी को मैनिफेस्ट किया है ना, वो व्यक्ति आ रहा है आपके जीवन में। आ, ये व्यक्ति किसी तरीके की न्यूज लेकर आएगा। अब ये न्यूज आपकी पर्सनल लाइफ से जुड़ी हो सकती है, प्रोफेशनल लाइफ से भी जुड़ी हो सकती है। आपको पता है आपने मैनिफेस्ट किया है इसलिए इनका आना हो रहा है, तो हाँ वो काम आपका हो रहा है। फ्राइडे एंड Tuesday, yes Tuesday and Friday, ये दिन रह सकते हैं जिनमें इस व्यक्ति का आना हो और ये आपको वो न्यूज़ दें जो कि आप चाहते थे इनसे पाना, ठीक है। तो अप्रैल में तो ये काम आपका होगा और ये ज्यादा दिनों तक टिकेंगे नहीं, ठीक है। अगर आपने किसी से कमिटमेंट वगैरह के लिए आई मीन मैनिफेस्ट किया है तो वो मैसेज यहाँ पर नहीं मिलता है। आगे देखेंगे अगर कार्ड्स आते हैं तो। यहाँ पर ये है कि ये काइंड ऑफ, uh, कोई इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करने का काम करेंगे, लेकिन वो इंफॉर्मेशन, वो न्यूज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ऐसा होने वाला है, ओके। और देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पर है नाइन ऑफ पेंटिकल्स, तो अबंडेंस आपके दरवाजे पर नॉक नॉक करने वाली है। ढेर सारा पैसा आपको मिलने वाला है, ढेर सारा नेम एंड फेम आपको मिलने वाला है। आप किसी प्रिंस या प्रिंसेस से कम नहीं दिखने वाले हैं अप्रैल के महीने में। आ, हो सकता है आपकी कोई लॉटरी लगे, हो सकता है आपने कहीं इन्वेस्ट किया हो, उसका बड़ा प्रॉफिट आपको देखने को मिले। कोई बिजनेस कर रहे थे आप जिस पर काफी मेहनत कर रहे थे, तो हाँ यहाँ पर गुड न्यूज आपको मिल सकती है। कोलैबोरेशन वगैरह कुछ हो सकता है, ठीक है। नहीं तो कोई प्रॉपर्टी आपको मिल सकती है, ऐसा भी हो सकता है, घर से या आ, किसी कंपनी से कोई यू नो हिस्सा आपको मिले, कुछ होगा, कुछ ऐसा बड़ा होने वाला है, क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, इट मीन्स जब इसके बाद सीधा टेन ऑफ पेंटिकल्स हो जाता है, राइट। तो नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, इसका मतलब है कि कुछ बहुत बड़ा होगा, बैंक बैलेंस आपका डबल भी नहीं कहूँगी, मतलब ट्रिपल या फिर उससे भी ज्यादा <laughs> ऐसा हो सकता है। आई डोंट नो, मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही, मतलब एक किसी मिरेकल के जैसा है। सी यहाँ पर अगर आप देखोगे ये घर है, ओके, यहाँ पर ये जो प्रिंसेस है ये पूरा गार्डनिंग इसका चल रहा है, ओके, एंड ये पूरा एरिया पूरा खाली है, ठीक है। And look at her gown, कितना कॉस्टली एंड कितना ब्यूटीफुल है, और उसका हेयर स्टाइल देखो। तो जैसे मूवीज में दिखाते हैं ना कि एकदम से ना आ, कुछ तो हुआ और सब कुछ बदल गया, तो वो चीज है। अब ऐसे सुनने में तो लग रहा है कि ऐसे कैसे पॉसिबल है, बट हो रहा है, और कुछ लोगों के साथ होता भी है <laughs> लेकिन बहुत ही कम लोगों के साथ। अभी कैसे हो रहा है वो आपको ही पता होगा, ठीक है। लेकिन अभी क्या स्थिति है आई डोंट नो, बट अचानक से ये परिवर्तन आएगा।
हम्म। देखते हैं, मुझे आकर बताना, ओके? <laughs> तो ये है यहाँ पर, अचानक से पैसा आएगा, अचानक से अबंडेंस है, वेल्थ है, मतलब क्या ही बताऊं, घर भी है, एक पूरा एरिया भी है, एंड बैंक बैलेंस भी है, कपड़े हैं, सब कुछ सुंदर सुंदर नया नया तरोताजा दिख रहा है, ऐसा है। येलो सन। <laughs> मैंने बोला ना, कुछ तो होने वाला है, कुछ बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाला है, कुछ बहुत ही पावरफुल होने वाला है, कुछ कुछ बहुत ही, कोई बहुत बड़ा चमत्कार होगा गाइस। सन की एनर्जी है यहाँ पर, मैं फील कर सकती हूँ। किस्मत चमक रही है आपकी अप्रैल में गाइस, कोई बहुत बड़ा काम आपका बन रहा है। एंड I think इसके लिए आपने मेहनत करी है। आ, आपको I think अंदाजा भी था कि अप्रैल के महीने तक आपका ये काम होगा, मैं ऐसे फील कर पा रही हूँ और वो हो रहा है। <laughs> आपने शायद बहुत कम लोगों को हिंट्स दे रखे हैं इस बारे में कि कुछ कुछ तो स्पेशल होगा, कुछ स्पेशल होगा। सब कुछ नहीं आपने बताया क्योंकि आपको है कि you know नजर लग जाएगी, ऐसा वाला कुछ है, तो वो हो रहा है अप्रैल के महीने में। सी सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, बहुत पैसा है, बहुत अबंडेंस है, बाप रे। पता है लोगों को क्या लगेगा? लोगों को ऐसे लगेगा जैसे कि ये वाला साइड आपने छिपा के रखा था, ये हुआ चमत्कार है, लेकिन लोगों को लगेगा कि इतनी जल्दी इतना सब कुछ कैसे आप गेन कर सकते हो, तो जरूर इसको छुपा के रखा था, ऐसी वाली एनर्जी होगी। लोन वगैरह अगर कुछ है तो सीधी सी बात है, क्या ही लोन, आप दूसरों को लोन देने लग जाओगे, उस वाली स्थिति पर आप पहुंच रहे हो। ठीक है, अभी आपको हो सकता है कि लग रहा हो, कुछ लोगों को लग रहा हो कि इतनी जल्दी कैसे, हमने भी सोचा है होगा लेकिन इतनी जल्दी कैसे, पता नहीं, ये हो रहा है। ये लो टेन ऑफ कप्स, तो हो सकता है शादी वगैरह हो जाए, उसी से हो, <laughs> आपको कोई प्रिंस या प्रिंसेस मिल जाए और आपका काम बन जाए। टेन ऑफ कप्स है यहाँ पर guys, nine of pentacles and ten of cups. Sun, एक कार्ड नेगेटिव नहीं है और एक भी कार्ड ऐसा नहीं है जिसके लिए ऐसे ओके ओके वाली मैं प्रेडिक्शन दूं। सारे कार्ड्स बहुत सुंदर हैं। ये अप्रैल तो आप मस्ती करने वाले हो, मतलब ये अप्रैल तो हमेशा आपको याद रह जाएगा। I am very happy for you. और देख लेते हैं क्या है। येलो चैरियट आ गया, धूम धड़ाका है। <laughs> बहुत ही जल्दी जल्दी से करके ना ग्रो कर रहे हो आप।
आप ट्रैवल कर रहे हो, कई लोगों से मिल रहे हो, गुड न्यूज अपनी सुना रहे हो, कई सारे कॉन्ट्रैक्ट्स आपको मिल रहे हैं, मैं देख रही हूँ, लोग फोटोज क्लिक कर रहे हैं, आपको कोई इंस्टाग्राम अकाउंट है, यूट्यूब पर चैनल है आपका, तो जस्ट रातों रात वो ना आपके वीडियोस, आपके जो रील्स हैं वो वायरल हो जाएंगे। कुछ ऐसा होगा, पक्का होगा। एक स्पीड ऐसी बनेगी ना इनसे, यहाँ पर स्ट्रेंथ भी है, तो इन्फिनिटी का भी यहाँ पर सिंबल है। सी, आप एक लाइन को ऐसे कंट्रोल कर रहे हो, देखो ना, तो इतना पावर आपके हाथों में आने वाला है। <laughs> पॉलिटिक्स में जा रहे हो क्या? I don't know, लेकिन कोई तो चमत्कार हो रहा है, कोई बहुत बड़ी आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी हो रही है। एंड यहाँ पर हेरोफेंट भी है, blessings हैं आपको आपके पूर्वजों के, ऐसा है। कुछ लोगों के लिए ये एक गवर्नमेंट जॉब हो सकती है और कोई बिजनेस भी साथ ही साथ आप कर रहे हो, मतलब एक तो गवर्नमेंट जॉब आपकी लग जाएगी और कोई बिजनेस का भी प्रपोजल आपको मिलेगा, ऐसा है। सन के साथ में ये वाला कार्ड आया है हेरोफेंट का, मेजर अरकाना, मेजर अरकाना, मेजर अरकाना, मेजर अरकाना। आप लोगों को क्लैरिटी दोगे, पता है, आगे चलकर लोग आपसे सलाह लेंगे। जैसे वो नहीं हो जाता कि you know इन्होंने बहुत बड़ा बिजनेस कर लिया, अभी इनसे हम सीखेंगे कि कैसे क्या करना है, तो भाई उनकी मास्टर क्लास चल रही है, वो बता रहे हैं हमने क्या क्या किया था, हम कैसे इतने छोटे से बिजनेस से इतना बड़ा हमने बना पाया। तो उस टाइप से ना इन future आप लोगों को समझाओगे, बताओगे कि क्या करना चाहिए, जॉब करना है तो कैसे करो, बिजनेस करना है तो कैसे करो, या सेविंग्स कैसे करना है, या कहाँ इन्वेस्ट करना है उसकी जानकारी देना, या पर्सनल लाइफ कैसे जीनी है। ब्रह्मांड से एक अलग ही कनेक्शन आपका बन रहा है अप्रैल के महीने में, I can see. और लोग आपको ना ऐसे, मतलब क्या ही बताऊं, लोग आपको ऐसे पूजने लग जाएंगे कि यार ही नोज एवरीथिंग और she knows everything, ऐसा वाला। तो ये होने वाला है। थ्री ऑफ कप्स, सेलिब्रेट करेंगे आप अप्रैल के महीने को। आपकी टीम भी बन रही है, आप कुछ तो बहुत बड़ा कर रहे हो, कुछ आपने बहुत सोच के रखा था बहुत सालों पहले, उसी पर आप काम कर रहे हो। आपको पता है, आपको पता है, मैं ये बोल रही हूँ तो आप पक्का हंस रहे होगे कि हाँ दी है तो जरूर ऐसा। सो, मुझे बताइएगा, ये मत बताइए कि क्या है, लेकिन ये जरूर बताइएगा कि क्या ऐसा है, क्या चीज है वो मत बताओ, क्योंकि मुझे पता है आप लोग नहीं बताओगे और मैं भी नहीं जानना चाहती, क्योंकि हाँ नजर वगैरह में मैं भी मानती हूँ, तो वो आप मत बताओ, लेकिन ये बताओ कि क्या <laughs> ऐसा कुछ चल रहा है, कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो क्या?
तो जो भी है एंड अगेन यहाँ पर कम्युनिटी का कार्ड आ गया है। Three of pen three of cups भी था कम्युनिटी भी यहाँ पर आ चुका है। सो, है पूरा टीम वर्क है आपका। और अगर नहीं है तो टीम बनेगी। अप्रैल के महीने में गाइस आप बहुत कुछ अर्न करने वाले हो। सिर्फ़ पैसा नहीं मान सम्मान भी पोजीशन भी। द थिंकिंग वुमेन ये सब कुछ आपके दिमाग से हो रहा है। और यहाँ पर आ जाता है ब्लॉसमिंग अबंडेंस अब तो मैं क्या ही कहूँ। <laughs> All right and you won't believe यहाँ पर है द सन अगेन सो बहुत ही सुंदर रीडिंग है ये वाटर uh, साइन की। आई थिंक बहुत दिनों बाद ऐसी रीडिंग आई है वाटर साइन के लिए। So I am very happy for you guys दो बारी सन का कार्ड आया है ब्लॉसमिंग अबंडेंस का कार्ड आया है कम्युनिटी है यहाँ पर टेन ऑफ़ कप्स चैरियट है स्ट्रेंथ है। I don't know what to say मैं बस यही कहूँगी कि आप इसको अफर्म करो। और ये जितने भी कार्ड्स हैं इनका स्क्रीनशॉट आप ले लो और अपने डायरी में आप इसको लगा सकते हो। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी एनर्जी है। इसको मिस नहीं करना है और इसको अंडर एस्टिमेट भी नहीं करना है। ठीक है? जो ज़्यादातर लोग कर देते हैं। डोंट डू दिस और यहाँ पर है रेनबो गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है। इंट्यूशन आपकी बहुत अच्छे से काम करेगी। फेवरेबल चेंजेस आपके जीवन में आने वाले हैं। गाइस एडवेंचर है यहाँ पर। रेनबो का कार्ड आ गया है। जैसे सन का कार्ड होता है, वैसे ही रेनबो का कार्ड होता है। सेवन कलर्स आप इंजॉय करने वाले हो। यहाँ पर भी नंबर सेवन है। सी और देख लेते हैं क्या है। क्या रिसीव करने वाले पिकॉक मैरिज वेल्स तो मैंने कहा आगे हो सकता है कि किसी की शादी से कहते हैं ना कि भाग्योदय हो गया तो वो चीज़ है। शादी होने वाली है न्यू बर्थ है यहाँ पर रिजुवनेशन की एनर्जी है स्पीशियस फ़ंक्शन यहाँ पर है अप्रैल के महीने में पिकॉक की एनर्जी है, यानी कि कोई भी डार्क एंड नेगेटिव एनर्जी है, उससे भी आपको छुटकारा मिलने वाला है इन सारी चीज़ों के साथ साथ फ्रूटफुल जर्नी अहेड बहुत ही सुंदर सी जर्नी आपके आगे आने वाली है, जिसका बहुत ही अच्छा फल आपको मिलेगा। फाइनेंशियल अबंडेंस जो कि मैंने आपको बताया एंड रिसीव गुड फ़ूड और बहुत ही अच्छा अच्छा खाना आपको मिलने वाला है। ये तो ना किसी महल के जैसे प्रिंस एंड प्रिंसेस वाली वाइब्स आ रही हैं यहाँ पर आपकी रीडिंग में। एंड गोल अचीवमेंट तो कहीं ना कहीं आपका गोल जो है वो पूरा हो रहा है मटेरियल गेन अगेन स्टेटस है यहाँ पर हैप्पीनेस एंड सक्सेस ये सब कुछ आपको मिलने वाला है गाइस ट्विन कार्ड्स यहाँ पर फैमिली बॉन्डिंग है हार्मनी इन फैमिली है twinflame एनर्जी है। तो हो सकता है आप अपने twinflame से मिलने वाले हैं। कंग्रेचुलेशंस और देख लेते हैं और क्या आप रिसीव करने वाले हैं। लेट्स सी We have end end of a tough cycle approaches. तो जो भी कठिन दिन आपके चल रहे थे खत्म हो रहे हैं April में। Then we have dreams need, your dreams need a practical plan. तो प्रैक्टिकली आप अपने ड्रीम्स को अगर you know, uh, सच में बदलने की कोशिश करोगे तो आपका काम बन जाएगा। यानी कि आपके जो ड्रीम्स हैं अगर आप उनको पूरा करना चाहते हो, थोड़ा प्रैक्टिकल होकर थोड़ा लॉजिकली सोचना है, प्लानिंग करनी है और फिर आगे बढ़ना है। Don't let your past hold you back. अपने पास्ट को अब और ज्यादा खुद को होल्ड ना करने दें, आगे बढ़ना है, कैसे बढ़ना है उसकी प्लानिंग आप April में करिए, आपको पक्का सक्सेस। मैं क्या ही बोलूं, दो दो बार ही आपके लिए सन का कार्ड आया है, वो भी अलग अलग डेक से। टाइम टू रिलीज निगेटिविटी, बस ये निगेटिविटी स्कॉर्पियो की एनर्जी है यहाँ पर। जो निगेटिविटी आपके अंदर है उसको आप कृपया करके छोड़ें। और फाइनली एक फायरी क्लाइमैक्स है जो कि होने वाला है आपके जीवन में, सो इसको रिसीव करें। Let's see आपके लिए guidance और क्या है, आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, कुछ भी आ सकता है यहाँ पर। तो let's see what do we have. Very happy for you guys. Release the need to complain. अगर बहुत ज्यादा शिकायतें कर रहे हैं ना आप लोगों से, तो ये करना बंद करो, ये आपके लिए अच्छा नहीं है, किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, ठीक है। इस पर मैंने एक छोटा सा शॉर्ट भी बनाया था जिसमें मैंने बोला था कि जब आप कंप्लेन करते हो ना तो सामने वाला भी आपसे परेशान होता है जिससे आप कंप्लेन कर रहे हो, या किसी और की बातें किसी और को बोल रहे हो कि उसने मेरे साथ ऐसा किया, ये वो, वो व्यक्ति भी आपको जज कर देगा और आपका मन भी शांत नहीं रहता, ठीक है। तो ये जो अपने अंदर की आदत है ना, इसको निकालो, और इसको निकालने का बहुत अच्छा तरीका है योग। अगर आप योगा करते हो एवरीडे, इससे बहुत आपको रिलीफ मिलता है। I don't know आप कितने लोग योगा फॉलो कर रहे हो या नहीं, मुझे पता है इसके रिजल्ट्स कैसे होते हैं। सो मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी आप लोगों से कि प्लीज आप लोग ट्राई करो, हल्के फुल्के जो पोजेज हैं उनसे ट्राई करो, शुरू करो। बॉडी डिटॉक्स करने के लिए जो योगा पोजेज हैं उनसे शुरू करो, बाद में फिर आगे करते जाना क्योंकि आपका खुद मन लग जाएगा उसमें। बट ये करो, योगा करो। अप्रिशिएट एवरीथिंग, जो भी आपके पास है उसे अप्रिशिएट करिए। और कहीं ना कहीं दोनों मैसेजेस लिंक करते हैं, मतलब कि शिकायत नहीं करनी, आपके पास जो भी है ना उसको अप्रिशिएट करो, उसके लिए शिकायत मत करो। अगर आपको तकलीफ भी मिली है ना तो उसके लिए भी यूनिवर्स को thanks बोलो, क्योंकि उस तकलीफ से भी आपने कुछ ना कुछ सीखा है। अगर आप उस तकलीफ को इस तरीके से लोगे कि अरे मेरे साथ गलत हो गया, मेरी किस्मत खराब है, मेरे साथ में भेदभाव हुआ, तो आप इसी समय उलझे रह जाओगे। आपको वो नहीं करना है, आपको आगे बढ़ना है, राइट? तो ये सब नहीं करो, इससे मुक्त होने की कोशिश करो, ओके? ऑलराइट गाइज, तो ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें guys. Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आप लोगों की राशियां हैं एरीज, लियो, सैजिटेरियस, तो चलिए देखते हैं आपके लिए April का महीना कैसा रहने वाला है।
Let's see. Okay. Aries, Leo, Sagittarius, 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 Aries, Leo, Sagittarius. Okay, तो सबसे पहला कार्ड आया है आप लोगों के लिए दी स्टार का, विच मीन्स कि अप्रैल के महीने में आप सभी लोगों की हीलिंग होने वाली है। प्लस कोई आपकी विश जो आप बहुत दिनों से यूनिवर्स के सामने रख रहे थे या आप चाहते थे कि वो विश आपकी अभी इसी महीने पूरी हो जाए, तो हाँ, वो विश आपकी पूरी होने वाली है। हीलिंग से मेरा मतलब था कि कोई भी हीलिंग, फिजिकल हीलिंग हो सकता है, मेंटल हीलिंग हो सकता है, इमोशनल हीलिंग हो सकता है, स्पिरिचुअल हीलिंग हो सकता है, कोई भी हीलिंग हो सकती है ये। अगर आपको स्किन से रिलेटेड इश्यूज हैं, लाइक पिंपल्स हैं, रैशेज हैं, या कोई भी प्रॉब्लम आपको है आपकी त्वचा से जुड़ी हुई, तो उसमें काफी रिलीफ आपको मिलेगा। बालों से जुड़ी कोई दिक्कत है उसमें रिलीफ मिलेगा। अगर बैक पेन है या फिर नी पेन है तो उसमें काफी आराम मिलेगा, या फिर आपको बेहतर ट्रीटमेंट मिलेगा। एंड गाइज, अगर आपको ये छोटे मोटे दिक्कतें कुछ लगी रहती है, जैसे फीवर है, कभी कोल्ड कफ जल्दी जल्दी हो गया, ये सारी चीजें हैं, या बॉडी पेन होता रहता है, देन प्लीज आप अप्रैल के महीने में डॉक्टर के पास जाएं और एक छोटा सा ब्लड टेस्ट करवा लें, ठीक है। इससे क्या होगा ना, आप देखो होगा उसमें निकलेगा कुछ भी नहीं, लेकिन आप ना आपको एक आराम हो जाएगा। मैं कैसे समझाऊं, सी जब हमें पता नहीं होता ना एग्जैक्टली हमारी बॉडी में क्या चल रहा है, तो स्ट्रेस होता रहता है कि ये तो नहीं है, कहीं वो तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा हमारे अंदर, कहीं वैसा तो नहीं हो रहा। तो होता कुछ नहीं है, लेकिन सोच सोच के हम बना लेते हैं क्योंकि हमें पता नहीं है, हम गेस कर रहे हैं, उससे हमें स्ट्रेस हो रहा है और हम बीमार हो जाते हैं। तो इससे बेटर क्या है, आप हर महीने या छह महीने में एक बारी ब्लड टेस्ट करवा लो, उससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, तो आप ना चिंता मुक्त रहोगे। तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है ना छोटा मोटा, तो आप एक ब्लड टेस्ट करवा लो अप्रैल के महीने में, ठीक है। ये आपके लिए मैसेज है। और वैसे तो यहाँ पर हीलिंग के मैसेजेस हैं, तो अगर कुछ चल भी रहा होगा ना तो अप्रैल में ठीक हो जाएगा, ऐसा है। और देखते हैं क्या है आपके लिए। और कोई बहुत बड़ी इच्छा आपकी पूरी हो रही है, अगर आपको ओशन साइड पर, बीच पर कहीं जाना है, या you know आपको मसाज थेरेपी वगैरह कुछ लेना है, कुछ भी ऐसा जो कि आपको आई uh, मीन आपको अलाउड नहीं था, घर में लोगों ने किसी ने पर, uh, आपको परमिशन नहीं दी, या फिर आपके लिए बहुत ज्यादा उसका कॉस्ट था, आप नहीं करवा पा रहे थे, अप्रैल के महीने में करवा पाओगे। ये कुछ भी हो सकता है, कोई छोटी मोटी विश हो सकती है, कोई बड़ी हो सकती है, जो भी आप चाहते हो, तो इच्छा आपकी पूरी होगी। Then we have king of pentacles. तो कोई आपके जीवन में आने वाला है गाइस, आपका हो सकता है soulmate हो या फिर आपका twinflame हो, इनके साथ में आपका कनेक्शन चलेगा, शादी तक बात पहुंचेगी। ओके, और इनकी राशि कैप्रिकॉर्न, वर्गो या टॉरस कुछ हो सकती है। ऑलराइट, इनको लेकर आप थोड़े से कंफ्यूज रह सकते हो कि इनके साथ आगे बढ़ना है या फिर नहीं, बट फाइनली आप डिसाइड करोगे इनके साथ आगे बढ़ने का। सो, April के महीने में आप अपने डेस्टिन पार्टनर से मिलने वाले। बहुत से लोगों का ये सवाल होगा कि हम कब मिलेंगे, तो April का महीना है, फर्स्ट या सेकेंड वीक में आपकी इनसे मीटिंग हो जाएगी। ठीक है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये आपसे एज में कुछ चार से पांच साल बड़े हों, कुछ लोगों के लिए हो सकता है बराबर के हों। ओके, डिपेंड करता है कि आपने मैनिफेस्ट क्या किया होगा। <laughs> हाँ, कई बार ऐसा हो जाता है। तो जो भी है आप देखना। उसके बाद April में क्या है, let's see. Okay, अगर आ, आप एक पेंटर हो या आप एक कवि हो या आप एक लेखक हो तो April का महीना आपके लिए बहुत अच्छा है। आप पब्लिश करवा सकते हो आपकी बुक या आप जो भी आप कर रहे हो, आप पेंटिंग वगैरह है तो उसको सामने ला सकते हो। एंड you know अगर कुछ बड़ा नहीं कर सकते तो इंस्टाग्राम, यूट्यूब के जरिए आप लोगों को दिखा और बता सकते हो। मतलब कुछ करो April में, आपके लिए मैसेज ये है। अगर आप कुछ लिखते हैं, कविताएं या कोई कहानियां या फिर पेंटिंग करते हैं, स्केचिंग करते हैं, या तो बड़े स्तर पर कुछ करो April के महीने में, या फिर इस तरीके से भी कर सकते हो। मतलब यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर अकाउंट बना के लोगों तक पहुंचाना, वो भी बड़ा हो जाएगा। शुरुआत में छोटा है लेकिन ये बहुत बड़ा है, आप सभी लोगों को पता है यूट्यूब, इंस्टाग्राम बहुत बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं भाई। सो, शुरू में लगता है छोटा मोटा, लेकिन फिर ये आपको बड़ा बना देता है। तो आप ये करिएगा, क्यों? क्योंकि आपके योग ऐसे बन रहे हैं। अगर आपके अंदर काबिलियत है तो काबिलियत दिखाने का मौका आपको April का महीना देगा, यूनिवर्स आपको इस महीने में मौके देगी, तो उसका ना पूरा फायदा आप लोग उठाइए, ये आपके लिए संदेश है। दूसरा, अगर आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो जितना आप अपने आइडियाज लगा सकते हो लगाइए, क्योंकि जैसे आप अपने आइडियाज लगाओगे वैसे आपकी तरक्की हो जाएगी। प्रमोशन चाहते हो, April के महीने में हाई चांसेस हैं प्रमोशन के, लेकिन वही है कि थोड़ा कंपटीशन हो सकता है। तो अगर आपकी काबिलियत आपने दिखा दी, आपका काम बन जाएगा। वहीं अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो जो भी आप बिजनेस कर रहे हो उसमें बहुत कंपटीशन है, मुझे दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, अब जो भी आपका बिजनेस हो, तो यहाँ पर अब आपको अपना टैलेंट दिखाने की जरूरत है April के महीने में। वैसे क्या था, टैलेंट आप दिखा रहे थे लेकिन वो दिख नहीं रहा था। April के महीने में ऐसा होगा कि लक भी काम करेगा, आपकी मेहनत भी होगी, सो कहीं ना कहीं आप इधर मेहनत लगाओगे और उधर आपका लक काम कर जाएगा, ठीक है। तो लोगों को दिख जाएगा कि आप क्या हो, तो इससे आपका बिजनेस ना डबल ट्रिपल तरीके से बढ़ेगा।
ठीक है, अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो तो आप वही है कि कुछ ट्राई करो, कुछ नया करो इंस्टाग्राम अकाउंट, क्योंकि उसमें बहुत ऐसे कुछ पैसा वैसा तो लगता है नहीं देखो अकाउंट क्रिएट करने में, तो वहां पर अकाउंट क्रि-, अपना क्रिएट करके अपने रील्स वगैरह बना के डालने लग जाओ। अप्रैल का महीना उसके लिए बहुत अच्छा है। ओके, और उसके बाद देखो यहाँ पर आ गया सन का कार्ड, मैं वही आपको बोल रही थी। तो अप्रैल के महीने में एक बड़ा परिवर्तन आपके जीवन में आएगा। जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में अब तक चल रही थी सभी का एंड है अप्रैल। खुशियां ही खुशियां होंगी, प्रकाश ही प्रकाश होगा। ठीक है, सो अप्रैल का महीना आपके लिए बहुत अच्छा है गाइस। आपको वो सब कुछ मिल रहा है जो आप चाहते हो, पैसा चाहते हो, पोजीशन चाहते हो, डिस्टेंट पार्टनर चाहते हो, सब कुछ आपको मिल रहा है। health भी आपको मिल रही है। तो health के लिए बहुत कम कार्ड्स आते हैं लोगों के लिए। जस्टिस का यहाँ पर कार्ड है, which means जो भी अच्छे कर्म करे हैं उनका फल आपको अप्रैल के महीने में मिलेगा। कंग्रेचुलेशंस। प्लेफुल एनर्जी है, आप एंजॉय करोगे इस तरीके से, बच्चों के जैसे खुलकर। तो ये होने वाला है। और देख लेते हैं क्या है आप लोगों के लिए। केयरिंग कनेक्शन, अगेन अगर आपका सेपरेशन चल रहा है गाइज तो रीयूनियन होने के चांसेस है। अगर आपकी लाइफ में कोई नहीं है तो कोई आ जाएगा। मैरिड हैं अगर आप और कुछ इश्यूज चल रहे थे आप दोनों के बीच में, तो फाइनली वो इश्यूज खत्म होंगे। और अगर कुछ भी नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है, तो आपकी मीटिंग हो सकती है, आप डेट करोगे आपके पार्टनर को और रिश्ता आपका ना और ज्यादा गहरा होगा। जस्ट अभी किसी को डेट करना शुरू किया है तो कमिटमेंट मिलने के हाई चांसेस हैं in April. Okay, rest and rejuvenation, again आपकी health अच्छी होगी। साथ ही साथ आप योगा, मेडिटेशन वगैरह का सहारा लेंगे, कुछ क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं, या हो सकता है आप दूसरों को क्लासेस देना शुरू करें अगर आप इसमें बहुत अच्छे हैं और आप ये प्रैक्टिस कर नहीं पा रहे थे, तो आप प्रैक्टिस करोगे, खुद को भी रिज्यूविनेट करोगे और दूसरों को भी हेल्प करोगे टू अंडरस्टैंड देयर जर्नी कि किस तरीके से उनको स्पेशलिटी में आगे निकलना है और किस तरीके से मेडिटेशन योगा हेल्प करते हैं uh, उनके डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए। ठीक है, वुमेन होल्डिंग अ हार्ट, अगर आप मेल हैं और ये रीडिंग देख रहे हैं तो अगेन आपके लिए एक प्रपोजल यहाँ पर आने वाला है। या तो ये अरेंज मैरिज का कुछ होगा या फिर लव मैरिज का भी हो सकता है। आ, कोई है जो आपको प्रपोज करेंगी, सो बी रेडी। आप देखिएगा आपको क्या करना है, आपके मैनिफेस्टेशन भाई रंग ला रही है। तो अगर आप चाहते थे कि ऐसा कुछ हो तो हो रहा है। साथ ही साथ अगर आपके अंदर कोई गिल्ट है, शेम है, तो उससे आप बाहर निकलोगे। आपको एग्जैक्टली क्या कुछ सालों पहले हुआ था उसकी क्लैरिटी मिलेगी। हो सकता है कि आपकी कोई गलती ना हो, लेकिन आपको लग रहा है कि आपकी गलती थी और उसको आप पकड़ कर बैठे थे, तो फाइनली उसकी क्लैरिटी आपको मिलेगी और आपके अंदर से ये शेम, ये गिल्ट निकलेगा। आपका हार्ट चक्रा जो है वो कहीं ना कहीं अनब्लॉक होगा एंड uh, साथ ही साथ आप दूसरों पर भरोसा कर पाओगे, प्यार कर पाओगे और दूसरों को भी प्यार करने दोगे। कोई ऐसा व्यक्ति आपको ये भी बोल सकता है कि उन्होंने आपको माफ कर दिया जिनको आपने कभी हर्ट किया था, अगर किया था। ठीक है, तो उनसे आपकी बात होगी और वो आपको बोलेंगे कि आप उनके दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है, कोई शिकायत नहीं है, आ, आपकी वजह से कहीं ना कहीं उन्होंने ग्रो किया, तो ये भी एक बड़ा रीजन होगा जिससे कि आपके अंदर से गिल्ट निकलेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके मन में अगर किसी के लिए बहुत नफरत है तो उस नफरत को आप निकालोगे और उनको फॉरगिव करोगे, जिससे कि आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ पाओगे। फाइनली यहाँ पर ये मैसेजेस आपके लिए आते हैं और बहुत ही सुंदर रीडिंग है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे रीड करते हुए। नाइट ऑफ सोर्ड्स, कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है वापस जिनके साथ में आपका कनेक्शन पहले था या फ्रेंडशिप थी और उनके साथ में बहुत अच्छा कुछ चला नहीं, क्योंकि उनकी आदत थी इन एंड आउट होने की, जब भी उनको जरूरत होती थी वो आते थे और फिर चले जाते थे, तो उनका आना फिर से हो सकता है। अभी आप इनको इस बारी भाव दोगे या नहीं दोगे वो आपको सोचना है। हो सकता है ये वही हो जिनके लिए मैसेजेस आ रहे हैं कि आप उनको बोलोगे कि आपने उनको माफ कर दिया, ऐसा। क्वीन ऑफ सोर्ड्स, डिसीजन का भी टाइम है, तो April के महीने में हो सकता है आपको कुछ डिसाइड करना पड़े, अपने करियर से जुड़े कुछ डिसीजंस लेने पड़े या पर्सनल लाइफ से जुड़े डिसीजंस आपको लेने पड़े। कोई कनेक्शन है, कोई फ्रेंडशिप है, किसी को आगे बढ़ाना है या पूरी तरीके से खत्म कर देना है, इसका भी डिसीजन आप April के महीने में ही लेने वाले हो। दी एम्परर की एनर्जी है यहाँ पर। अगर आपके पिता के साथ में संबंध अच्छे नहीं है तो इसकी क्लैरिटी भी आपको मिलेगी कि क्यों अच्छे नहीं है। आई I mean mean, क्यों आपके फादर का बिहेवियर कुछ अलग रहता है, या फिर आपके फादर अगर आपसे नाराज रहते हैं तो वो आपको बताएंगे कि वो आपसे क्यों नाराज रहते हैं। अगर कुछ खटपट है आपके और आपके फादर के बीच या आपके और आपके मम्मा के बीच, तो उसकी क्लैरिटी आपको April के महीने में मिलेगी। प्लस यहाँ पर चैरियट की भी एनर्जी है, तो एक बैलेंस कहीं ना कहीं आप फाइंड कर पाओगे इन योर लाइफ, जो कि हम सभी लोगों को चाहिए। आपके रिश्तों में, आपके कनेक्शंस में, आई मीन रिश्ते से मेरा मतलब था माँ बाप के साथ में रिश्ता, एंड uh, दूसरा जो रिश्ता है कनेक्शंस है वो आपके फ्रेंड्स के साथ या किसी uh, कोई लव कनेक्शन है आई I mean mean, तो उनके साथ, तो वो बैलेंस कहीं ना कहीं आप खोज पाओगे। आपके अंदर जो इन एंड यांग एनर्जी है उसको भी बैलेंस कहीं ना कहीं कर पाओगे। आप सभी लोगों को मैं सलाह दूंगी कि आप लोग या तो इन एंड यांग करके जो एक ब्रेसलेट आता है वो ले लीजिए, उसे पहनिए April में, या फिर आप एक काम कर सकते हो कि जो रेड जेट करके एक क्रिस्टल होता है उसका ब्रेसलेट पहन लो, ठीक है, बहुत काम करेगा आपके लिए। गाइस किसी को ना जवाब देना पड़ सकता है आपको, तो तैयार रहें, ओके। अगर पास्ट में कुछ हुआ है तो उससे जुड़े कुछ सवाल किए जा सकते हैं आपसे April के महीने में, और जो कि जरूरी है, मतलब आपको एक तरीके से मौका मिलेगा खुद को एक्सप्लेन करने के लिए, तो आप इसके लिए तैयार रहें। एनर्जी इज गेनिंग मोमेंटम, तो कोई भी काम रुका हुआ है फाइनली ना April में आपको दिखेगा बढ़ता हुआ, चलता हुआ, ऐसा होगा। वर्क थ्रू your fears, आपको बोला गया है कि अपने डर पर थोड़ा काम करें अप्रैल के महीने में और बोल दें जो भी बोलना है, ज्यादा डरे नहीं, चाहे वो health को लेकर हो, चाहे वो करियर को लेकर हो, चाहे पर्सनल लाइफ को लेकर हो, बोलो, आपसे जवाब मांगा जाएगा, जवाब दो। बैलेंस स्पिरिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी, जो कि मैंने आपको बोला कि इन एंड यांग की एनर्जी आपको बैलेंस करनी है एंड ऑल दैट, तो वही है। कितना स्पिरिचुअल होना है, कितना प्रैक्टिकल होना है, इस बात का आपने ध्यान रखना है अप्रैल के महीने में, क्योंकि ये काम पड़ेगा, ये बैलेंस जरूरी है फॉर यू, ठीक है ना। जहां पर प्रैक्टिकल होकर फैसला लेना है प्रैक्टिकल होकर लो, जहां पर स्पिरिचुअल होकर लेना है स्पिरिचुअल होकर लो। अब ये क्या डिफरेंस है मैं बता देती हूँ। जैसे बहुत से लोग मेरे पास आते हैं, बहुत सी लड़कियां आती है, कहती है कि दी हम इस twinflame कनेक्शन में है, सामने वाला हमें बहुत पेन दे रहा है, बहुत तकलीफ देता है, हमारी रिस्पेक्ट भी नहीं करता, और जब भी हम जुड़ने की कोशिश करते हैं तो हमें अब्यूज किया जाता है। तो मेरा सवाल होता है कि क्यों, फिर क्यों आप मतलब इतने एफर्ट्स क्यों लगा रहे हो? तो सामने से जवाब आता है दीदी twinflame है ना। <laughs> तो ऐसा नहीं होता। सी, हमें पता है twinflame कनेक्शन ऐसा है जो कि हमें ट्रिगर करता है, लेकिन अगर कोई आपको अब्यूज कर रहा है, अगर कोई किसी ने इतनी बुरी आपकी हालत बना रखी है, कितना ही बड़ा twinflame क्यों ना हो, मैं तो नहीं किसी को सलाह दूंगी कि आप इस स्पिरिचुअल कनेक्शन को पकड़ के बैठे रहो जहां पर आपकी कंडीशन खराब हो रही है, जहां पर आपका सम्मान नहीं हो रहा, राइट। तो स्पिरिचुअल होकर चीजें करनी है, लेकिन ऐसे नहीं करनी है। हो सकता है कि उस twinflame के साथ में इस जन्म में आपका यूनियन नहीं लिखा है, छोड़ दो, जाने दो, क्योंकि ऐसे यूनियन का भी क्या फायदा कि अगर आपकी शादी हो जाती है और बंदा हर दिन आपको पीटता मारता है, आपको गालियां देता है, क्या कैसे रह लोगे आप ऐसे व्यक्ति के साथ? बिना प्यार के रह लो, बिना सम्मान के कैसे रह पाओगे? तो प्रैक्टिकली भी सोचना है, स्पिरिचुअली भी सोचना है। स्पिरिचुअल आपने सोचा, आपने twinflame कनेक्शन को आगे बढ़ाने का काम किया। अब अगर आप देख रहे हो कि सामने वाला आपको रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है, आपको नहीं समझ रहा है, think practically and move on. Okay, yes. खुद के सम्मान के साथ में कॉम्प्रोमाइज करने की जरा भी जरूरत नहीं है। दैट्स वाई मैं बोलती हूं इंडिपेंडेंट बनो, ठीक है ना? यस। और क्या रिसीव कर रहे हो आप? मैरिज बेल्स, तो जो कि मैंने कहा कि शादी के चांसेस हैं, तो शादी आपकी तय हो सकती है या फिर आपके घर में किसी की, तो फंक्शन वगैरह तो है। न्यू बर्थ, इनर बर्थ, तो कहीं ना कहीं एक नयापन आपको देखने को मिलेगा। ऐसा भी हो सकता है कि घर में कोई बेबी आए और ऐसा भी हो सकता है कि आपका ही नया जन्म हो, एक नयापन आप अपने अंदर महसूस करें। रिजुविनेशन की फिर से यहाँ पर एनर्जी है, सो, कहीं ना कहीं रिजुविनेट होंगे आप, नए तरीके से चीजों को सोचेंगे, समझेंगे, परसेप्शन चेंज करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ऑस्पिशियस फंक्शन, एक बहुत ही शुभ अवसर आप देखेंगे आपके घर पर होते हुए या आपके जीवन में होते हुए। फाइनली आ, किसी भी तरीके की डार्क एनर्जी, ब्लैक एनर्जी है तो उससे आपको मुक्ति मिलेगी। और देख लेते हैं क्या आप रिसीव करने वाले हैं। यहाँ पर है ग्रेट अपॉर्चुनिटी, तो कोई बहुत ही सुंदर सी अपॉर्चुनिटी, अवसर आपको मिलेगा कुछ कर दिखाने का, चाहे वो आपका वर्क फील्ड हो, चाहे पर्सनल लाइफ हो। विनिंग लॉटरी, पैसा आने वाला है। और विनिंग लॉटरी से मतलब ये भी हो जाता है कि कहीं पर आपने इन्वेस्ट किया, कैसे भी इन्वेस्ट किया, चाहे फाइनेंशियली चाहे इमोशनली, तो वहाँ पर आपको प्रॉफिट होगा। Material bliss in upcoming period, तो अगर पैसे वैसे का आप कुछ सोच रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो बड़े जॉब या बिजनेस का या बड़े घर का या कार वगैरह का कुछ चाहिए आपको, बाइक चाहिए या ज्वेलरी चाहिए, तो हाँ अप्रैल के महीने में मिलने के चांसेस हैं, आपको गिफ्ट्स भी मिल सकते हैं। हाँ, dangers will be barred off, तो किसी भी तरीके का खतरा अगर आप पर मंडरा रहा था, अप्रैल के महीने में पूरी तरीके से चला जाएगा। कोई इच्छा आपकी पूरी होगी, accomplishment of desire and blessings of goddess Lakshmi, तो पैसा आ रहा है भर भर कर एंड uh, ढेर सारी अबंडेंस है। अबंडेंस मतलब health, wealth, love, connection, name, fame, सब कुछ होता है। माँ लक्ष्मी को ना लोग ज्यादातर ऐसे बोलते हैं कि वो पैसे की ही देवी है, मतलब माँ लक्ष्मी आएँगी तो पैसा आएगा, ऐसा नहीं होता गाइस। माँ लक्ष्मी संतुष्टि की देवी है, तो वो हर एक चीज जिससे कि हम संतुष्ट होते हैं वो माँ लक्ष्मी देती हैं, इसलिए उनको ऐसा बोला जाता है कि उनकी आप आराधना करें, उनको तो छोड़े ही नहीं किसी भी कीमत पर, क्योंकि वो होंगी तो health भी अच्छी होगी, ऐसा है। अच्छा कनेक्शन भी मिलेगा, सुख मिलता है ना माँ लक्ष्मी से। तो ये यहाँ पर आपके लिए मैसेजेस आ रहे हैं। सेवन हॉर्सेस भी हैं यहाँ पर, good things to commence, leading the path, blessings of sun god. Sun god की भी blessings आपको मिल रही हैं और यहाँ पर आपके लिए सन कार्ड आया भी था, यप्पी। तो ये सब कुछ आप रिसीव करने वाले हैं। देख लेते हैं आपके लिए guidance क्या है। Let's see. Okay, be mindful of conflict. अगर किसी से कहा सुनी हो जाती है, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, तो आपको बोला गया है कि सामने वाले की भी सुने और उसके बाद ही कोई जवाब दें, ठीक है। सिर्फ अपना ही नहीं रखना है, अपनी बात नहीं रखनी है, अपने आप कोई, अगर आप बहुत ज्यादा विक्टिम मोड में ले आते हो कि मैं ही बेचारी हूँ या मैं ही बेचारा हूँ, तो हो सकता है आप हो, लेकिन पहले तो बेचारा वाली वो एनर्जी रखनी नहीं चाहिए। लेकिन फिर भी अगर आपको लग रहा है कि आप सही हो, चारों तरफ सब गलत है, अच्छी बात है, उनका भी नजरिया सुन लो, ऐसा आपको बोला गया है। अब मुझे नहीं पता किस तरीके से काम आएगा आपके, बट अप्रैल के महीने में आपको ये करना है। रिमेन सेंटर्ड, आपको बोला गया है कुछ भी हो जाए आसपास, कुछ भी आपके आसपास होता रहे, आप बिल्कुल शांत रहेंगे। और इसका सबसे अच्छा तरीका है अनुलोम विलोम, ठीक है। अब कैसे करना है वो आप देख सकते हो वीडियोस पर, अदरवाइज मैं एक छोटा सा शॉर्ट डाल दूंगी कि मैं कैसे करती हूँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपनी सांस को कंट्रोल में लेना है। अगर आपने वो कर लिया तो आपने दुनिया जीत ली, ठीक है, ऐसा है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आप आते हैं एयर साइन में, आपकी राशियां हैं लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस। तो चलिए देख लेते हैं अप्रैल का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। ओके, तो यहाँ पर पहले दो कार्ड्स आए हैं। पहला तो है एट ऑफ पेंटिकल्स और दूसरा है queen of wands. Eight of pentacles के साथ में अप्रैल का महीना ना बहुत ही मेहनती रहेगा, यानी कि बहुत मेहनत आपको करनी पड़ेगी अप्रैल के महीने में। एंड uh, हाँ, इस मेहनत का फल भी आपको मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने मेहनत करी और मेहनत बेकार चली गई, जो कि ज्यादातर एयर साइन वालों के साथ हो जाता है कैसे ना कैसे करके। यहाँ पर जो लोग भी एयर साइन के हैं, आई I mean mean, अगर आपकी राशि है लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस, वो सभी लोग आई I know comment करेंगे कि हाँ दी ऐसा होता है, हम इतनी मेहनत करते हैं हमें उसका फल नहीं मिलता। तो है कुछ ऐसा, बट इस बारी अप्रैल के महीने में वो चीज नहीं है। आप मेहनत करिए और आप मेहनत करेंगे उसका वैसा ही फल आपको मिलेगा और इसका फल आगे चलकर भी मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अभी अप्रैल में आपने मेहनत करी तो उसका फल मिल गया और जस्ट एंड, नहीं, अभी आप जो करोगे ना वो चीज आपको बहुत आगे लेकर जाएगी, ठीक है। तो ये बात अपने माइंड में आप रखिएगा सो that आपके अंदर हिम्मत रहे कि अभी आप जो मेहनत कर रहे हो वो ऐसा नहीं है कि इतनी मेहनत करी उसका फल अभी मिल गया और जस्ट एंड हो गया, नहीं, ये आपका future बनाएगा। ओके, आ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड आया हुआ है। सो कहीं ना कहीं एक पोजीशन, एक ओहदा आपको मिलने वाला है इन future, ठीक है। इसकी शुरुआत हो चुकी है मार्च से ही। अब मुझे नहीं पता कि कितने लोगों को रियलाइज हुआ है, लेकिन शुरुआत तो मार्च से ही हो गई है। सो, आगे के जो महीने हैं, यानी कि ये जो पूरा साल है, ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिविटी, एक अबंडेंस आपके जीवन में लेकर आएगा धीरे धीरे करके। अभी अभी थोड़ा स्लो रहेगा एनर्जी, और आप देखोगे कि ये अप्रैल है ना, April and मई का जो थर्ड वीक है वहां से आप देखना कि एनर्जी कितना तेजी से आगे बढ़ती है। अभी थोड़ा स्लो स्लो है, तेजी से आगे बढ़ेगी, ठीक है। तो क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, which means कहीं ना कहीं आप अट्रैक्ट करने वाले हो बहुत से लोगों को, बहुत से लोगों को प्रेरणा देने वाले हो कि वो कैसे अपने जीवन में आगे बढ़ें, कैसे अपनी लाइफ को लीड करें, हर दिन कैसे, हर दिन को कैसे बहुत ही ज्यादा, आई मीन कैसे यूटिलाइज करें, ठीक है। ऐसे आप सुबह उठते हो, आप सोचते हो कि ओके आज मेरा गोल ये है, आज का गोल ये, एक तो वो लाइफ गोल है ही जो हम सभी को अचीव करना है, एक वो कि एवरीडे उठकर हम बोलते हैं कि ये आज का गोल है, मुझे इतने इतने काम करने हैं, टू डू लिस्ट बनाते हैं ना, हाँ, तो वो करना। तो लोग कहीं ना कहीं आपसे वो सारा सब कुछ तरीका सीखेंगे कि कैसे आप लीड करते हो आपकी लाइफ को, तो वो भी करेंगे, राइट। तो इंस्पायरिंग फिगर मैं कहूँ, एक पर्सनैलिटी मैं कहूँ, तो वो बनकर आप सामने आ रहे हो अप्रैल के महीने में, ऐसा होगा। आप वो या तो आप कुछ प्रयास करोगे या फिर यूनिवर्स ही कुछ ऐसा कर देगी कि आपको लोगों के सामने आना पड़े। कई बार हमें मजबूरी में सामने आना पड़ता है, बट हमें फिर उस वक्त पता नहीं होता कि हम क्या कमाल करेंगे, लेकिन धीरे धीरे कमाल हो जाता है। तो वो चीज है। मुझे ऐसा लग रहा है कि सोशल मीडिया के सामने अगर आप नहीं आते हो तो आप आओगे आप अप्रैल के महीने में, एंड किसी ना किसी तरीके से लोगों की जिंदगी को आप परिवर्तित करोगे, ऐसा होगा। ये बहुत बड़ा काम होने वाला है। यस, और देख लेते हैं क्या है। और क्या होता है ना कि <laughs> जब हम लोगों के सामने आते हैं तो हम खुद की भी केयर करना शुरू कर देते हैं। वैसे क्या है, हमारे ऐसे ही पड़े हैं, कोई फिक्र नहीं है अपने लुक्स की एंड अपनी पर्सनैलिटी की, लेकिन जब बात यह आ जाती है ना कि हमें लोगों के सामने खुद को दिखाना है, रिप्रेजेंट करना है चीज़ों को, खुद के विचारों को, खुद को, तब हमें फिक्र होती है कि हम लग कैसे रहे हैं, तो हम अपनी केयर करना शुरू कर देते हैं। सब कुछ ना लिंक्ड है, ऐसा है। तो वो होगा अप्रैल के महीने में। <laughs> यहाँ पर है एस ऑफ वॉन्ड्स। एक्शन लेंगे आप, क्रिएटिविटी दिखाएंगे, कम्युनिकेशन की भी एनर्जी है, पावर की भी एनर्जी है, मैजिकल एनर्जी है। तो कहीं ना कहीं मैजिक आप करने वाले हैं अप्रैल के महीने में। कम्युनिकेट करेंगे लोगों से एंड आपने लाइफ में जो भी अचीव किया, कैसे किया, वो स्टोरी, वो हिस्ट्री आप शेयर करेंगे एंड अगेन बदलाव लोगों के जीवन में आप लेकर आएंगे। बहुत से ऐसे काम जो लोगों को बहुत मुश्किल लगते हैं, उसको आसान तरीके से कैसे कर सकते हैं, इसकी जानकारी आप लोगों को देंगे, साथ ही साथ खुद भी लेंगे, क्योंकि आपको दूसरों को बताना है इसलिए आप खुद भी सीखोगे।
जब हम स्टूडेंट थे तो बहुत से ऐसे चैप्टर्स जो हमें समझ नहीं आते थे, हम छोड़ दिया करते थे कि अरे हटाओ इसकी वजह से और जो बाकी के चैप्टर्स हैं उनको क्यों बर्बाद करना। लेकिन जब आप टीचर बनते हो ना तो आपको वो चैप्टर्स पढ़ने पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पढ़ाना है, राइट? तो ऐसा हो जाता है। तो वही है आपके साथ। <laughs> तो इस महीने आप काफी कुछ सीखोगे सो that आपकी लाइफ में सुधार हो और इसकी वजह से आप दूसरों की लाइफ में भी सुधार करोगे, ठीक है। फाइनेंशियली आप काफी आ, कुछ अचीव करने वाले हो और पर्सनल लेवल पर मुझे ये चीजें अभी तक दिखाई दे रही हैं। रिलेशनशिप को लेकर अभी आई I mean mean, अगर आप लोग रीडिंग देख रहे हो मैरिज को, रिलेशनशिप को लेकर, तो अभी तक कोई एनर्जी यहाँ पर निकल कर नहीं आई है। ये पूरी तरीके से सेल्फ love को दिखा रहा है। ये ये जो एनर्जी यहाँ पर बन रहा है ना, वो सेल्फ love की बात करी जा रही है वहां पर। तो let's see आगे अगर कार्ड्स निकलते हैं तो बताऊंगी। क्वीन ऑफ कप्स ये था अभी कार्ड और मैंने इसको वापस से शफल किया और फिर से वही आ गया। सो क्वीन ऑफ कप्स है यहाँ पर with king of cups, which means कि हाँ अब कुछ ऐसा है जो कि मैं शेयर कर सकती हूँ अबाउट योर कनेक्शन। तो हाँ, आप अपने soulmate या twinflame से अप्रैल के महीने में मिल जाएंगे अगर आप सिंगल हैं। ऑलरेडी अगर आप जानते हैं कि आपका soulmate या twinflame कौन है तो उनके साथ में आपका कनेक्शन और ज्यादा अच्छा गहरा होगा। आ, बहुत दिनों से मिले नहीं हैं तो मुलाकात होगी, बातचीत होगी। सेपरेशन चल रहा है तो यूनियन के चांसेस हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस है कि यूनियन हो जाएगा। कम्युनिकेट करेंगे आपसे आपके पार्टनर, या हो सकता है आप अपनी तरफ से बात करें, लेकिन ये हो जाएगा, ठीक है। कुछ लोगों के लिए एंगेजमेंट या शादी की भी बात हो सकती है यहाँ पर। एंड अगर कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन थी आप लोगों के बीच में तो वो थर्ड पार्टी सिचुएशन खुद ब खुद हट जाएगी। यहाँ पर किसी को कुछ करना नहीं है, ना आपके पार्टनर को ना आपको। सिचुएशन ही कुछ ऐसी बनेगी कि थर्ड पार्टी खुद ही हट जाएगी, ऐसा होगा, जिसकी वजह से आपका यूनियन नहीं हो पा रहा है या आप दोनों के बीच में झगड़े होते हैं, तो वो वजह ही नहीं रहेगी, ये होने वाला है, ठीक है। अरेंज मैरिज का अगर आप सोच रहे हो, मतलब रिश्ता नहीं आपको मिल पा रहा है, अप्रैल में मिलेगा, तो आप अपने पेरेंट्स को बोल सकते हो कि अगर वो मतलब बहुत दुखी हैं और उनको लग रहा है कि नहीं अब कुछ नहीं हो सकता, गिव अप कर देते हैं, आप उनको बोल सकते हो कि ये महीना सही है और इसमें आप थोड़ा देखो, ठीक है। आप चाहें तो आप अपने लेवल से देख सकते हो, ऐसा है, अपने एंड से देख लो। नाइट ऑफ सोर्ड्स, हम्म, कम्युनिकेशन की एनर्जी है, न्यूज के बारे में ये बताता है कार्ड, प्लस एक ऐसे इंसिडेंट की बात करता है जो कि ना कुछ सेकेंड्स में आता है और चला जाता है, ठीक है। तो अब ये किस बारे में है इसको क्लैरिफाई कर लेती हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। हर रीडिंग में ना एक अलग ही मैसेज निकल कर आता है, तो बहुत से लोग यहाँ सोच रहे होंगे कि अरे नाइट ऑफ सोर्ड्स का तो मतलब ये है या वो है, ऐसा नहीं होता, कॉम्बिनेशन के हिसाब से देखना होता है, दैट्स वाई। ओके, तो कोई अपॉर्चुनिटी गाइज आपको मिलने वाली है और ये अपॉर्चुनिटी ऐसी होगी जहां पर आपको बोला जाएगा कि आपके पास सिर्फ दो दिन है, आप बता दो <laughs> कि आपको क्या करना है, ठीक है। ये आपके फाइनेंसेस को लेकर होगा, कहीं पर आपको इन्वेस्ट करना है या कुछ खरीदना है या बेचना है, कुछ करना है, कुछ भी आप सोच रहे हो about your job, about your business, about your investment, कुछ भी है, तो ये बहुत क्विकली होगा। एक से दो दिन आपको मिलेंगे और आपसे पूछा जाएगा कि आपको करना है या नहीं करना है। उस दौरान अगर आपने जवाब दे दिया तो आपका काम बन जाएगा, नहीं दिया तो ये अपॉर्चुनिटी चली जाएगी, कोई और अपॉर्चुनिटी आएगी। ऐसा नहीं है कि बस दुनिया एंड हो गई, वो नहीं है, लेकिन हाँ ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे दिखाई दे रही है। तो अगर ऐसा कुछ होता है गाइस आपके साथ, तो आप तुरंत जो दो दिन आपको मिलते हैं ना, उसमें जो भी एक्सपर्ट्स हैं जिन पर भी आपको भरोसा है, आप उनसे डिस्कस करें और मैं तो यही कहूंगी कि आप आगे बढ़ जाएं। बट अगेन जनरल रीडिंग है तो पर्सनली इन चीजों के बारे में आप सोचें, ठीक है। तो आप किसी से सलाह मशवरा कर सकते हैं, आपके घर वालों से बात कर सकते हैं। घर में अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको सही सलाह दे तो उनसे आप बात करो और डील पक्की कर लो। टेन ऑफ पेंटिकल्स है, आपकी फैमिली से मीटिंग हो सकती है। अगर आप अपने घर परिवार से दूर हो तो आपकी फैमिली से आपकी मीटिंग हो सकती है, आपकी फैमिली आपसे मिलने आ सकती है, आप अपनी फैमिली से मिलने जा सकते हैं। आपके फादर के साथ में कुछ डिस्कशन होगा किसी विषय पर, तो वो एक लंबी डिस्कशन होगी, तो वहां पर आपका काफी समय जाएगा, लेकिन जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आप निकाल लोगे, आप और आपके फादर, ठीक है। और ये जो मैंने अपॉर्चुनिटी की बात करी है, आप अपने फादर से बात इस बारे में कर सकते हैं अगर आपको ठीक लगता है तो। ऑलराइट, अगर उनका एक्सपीरियंस अच्छा है फाइनेंसेस को लेकर तो you can discuss with him about this. Okay, then we have wheel of fortune. तो लक आपका साथ देगा गाइस। अप्रैल में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी आगे बढ़ने के लिए, सक्सेसफुल होने के लिए, फाइनेंशियली स्टेबल होने के लिए, डिग्री पाने के लिए, सर्टिफिकेट डिप्लोमा पाने के लिए, आपका जो गोल है उसको अचीव करने के लिए, आपके सोल पर्पस को पूरा करने के लिए। गो अहेड, रुकना नहीं है और पीछे पलट के देखना नहीं है। बहुत से लोगों के लिए यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आया है, विच मीन्स यहाँ पर कोई सेलिब्रेशन हो सकता है। कुछ लोगों की शादी है, कुछ लोगों की एंगेजमेंट है, ऐसा हो सकता है कि एंगेजमेंट वगैरह हो एंड uh, शादी पक्की हो, डेट फिक्स हो जाए। ऐसा भी हो सकता है किसी और की शादी आप अटेंड कर सकते हो। घर में ढेर सारे फंक्शंस हो सकते हैं अप्रैल के महीने में। ऑलराइट, सो लक आपका साथ देने वाला है पूरी तरीके से। चैरियट है, चीजें तेजी से आगे बढ़ेंगी और कोई बड़ा काम आपका बनेगा, ठीक है, ऐसा होगा। हेरोफेंट की यहाँ पर एनर्जी है, तो आप हो सकता है किसी गुरु से मिलें या आप हो सकता है खुद एज अ गुरु लोगों को सलाह देने लग जाएं, उनको गाइड करने लग जाएं, ऐसा भी हो सकता है। नॉलेज गेन कर सकते हैं और लोगों को परिवर्तित करने का काम आप कर सकते हैं अप्रैल के महीने में। ऐसे ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं भाई आपके लिए। और देखते हैं, ट्रैवल है यहाँ पर दो से तीन बारी अप्रैल में, ये भी है। आ, ओके, कुछ ऐसे फैसले भी आपको करने पड़ सकते हैं जिसको लेकर आप बहुत खुश नहीं होंगे, लेकिन आपको लगेगा कि अगर आपने ये फैसला किया तो future में आप खुश रहोगे। अभी खुश नहीं हो लेकिन future में रहोगे। तो कुछ ऐसी चीजें भी आपके जीवन में आ सकती हैं अप्रैल के महीने में। Then we have women holding a heart. हो सकता है किसी फीमेल को लेकर हो, आप चाहते हैं कि उनका प्यार आपको मिले, उनका सम्मान आपको मिले, उनका सपोर्ट संग आपको मिले, तो उनको खुश रखने के लिए कुछ ऐसे फैसले आप कर सकते हो जो कि आपको अभी अच्छे नहीं लग रहे लेकिन आगे आपको अच्छे लगेंगे, ठीक है। और हो सकता है ये मेल हो, आ, मतलब ये फेमिनिन एनर्जी है तो हो सकता है मैस्कुलिन एनर्जी हो, कह नहीं सकते। दिस सन का कार्ड यहाँ पर आ चुका है तो खुश रहेंगे आप अप्रैल के महीने में। कुल मिला के वो सारे कार्ड्स देखकर ही महसूस हो रहा है। हमेशा एयर साइन के लिए बहुत ही एक भारी एनर्जी आती है, लेकिन इस बारी बहुत ही सुंदर एनर्जी है। यहाँ पर ये दोनों कार्ड्स आए हैं, wheel of fortune आया है, फोर ऑफ वॉन्ड्स आया है, टेन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर है, फैमिली की वाइब्स हैं, बच्चों की वाइब्स है, पेरेंट्स की, शादी की, फंक्शन की एंड ट्रेवल की, ये सारी चीजें हैं। तो शादी भी हो सकती है, इंगेजमेंट भी हो सकती है, किसी और की घर में शादी हो, बर्थडे पार्टी हो, या कहीं पर इन्वेस्ट किया है तो वहां से प्रॉफिट है, तो हर जगह से ना फायदा ही फायदा दिख रहा है। ऐसी एनर्जी है कि खुशियां ही खुशियां हैं। health भी आपकी अच्छी होगी। सन का कार्ड आपने देख ही लिया, आप सभी लोगों को पता है सन का कार्ड आ जाए तो फिर पूरी रीडिंग पॉजिटिव हो जाती है। कितने भी कार्ड्स आपके निगेटिव हो, अगर सन का कार्ड आ गया तो बस <laughs> तो वही है, सन का कार्ड आ गया। अगला जो कार्ड है वो भी ब्लॉसमिंग अबंडेंस का है, तो अगेन यहाँ पर ढेर सारी अबंडेंस के मैसेजेस मिलते हैं। थोड़ा सा कुछ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा आपको बैलेंस बिठाने के लिए। दिमाग आपका कहेगा बहुत आगे भागो, लेकिन आपको फिजिकली थोड़ा you know धीरे धीरे स्टेप्स लेने होंगे और बहुत ज्यादा जिद में आकर जल्दबाजी में रहकर कोई फैसला नहीं करना है। एंड then आपकी होगी विक्ट्री। तो ये जो आ, महीना है विक्ट्री का महीना है फॉर you, but again वही है कि अगर आप थोड़ा तसल्ली से काम करेंगे तो ओके। और देख लेते हैं क्या है। आपको जल्दबाजी नहीं दिखानी है इस महीने। आप जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, तसल्ली रखो, भरोसा रखो, सक्सेस आपको मिलेगा।
अगर आप स्टूडेंट हैं आपके लिए बहुत अच्छा महीना है ये। रिकवरी फ्रॉम इलनेस, तो कोई भी अगर health रिलेटेड इश्यूज हैं उससे बाहर आप निकलोगे। मनी मनी मनी, पैसा आएगा। सक्सेस एंड लॉफुल अर्निंग, ऐसी अर्निंग होगी जो कि वैध हो, ठीक है, और सक्सेस है यहाँ पर आपके लिए। तो health अच्छी हो रही है, पैसा भर भर कर आ रहा है, ढेर सारी अर्निंग हो रही है, सक्सेस आपको मिल रहा है। पैरेट कपल, यहाँ पर भी कपल है, यहाँ पर भी कपल आए हुए हैं। तो एंटरटेनमेंट तो कुछ ऐसा होगा कि you know आप एंजॉय करोगे, कुछ भी एंटरटेनमेंट का कुछ भी साधन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है घर में। म्यूजिक जैसे यहाँ पर है, हो सकता है आप अपनी फैमिली के साथ, अपने पार्टनर के साथ में कोई मूवी देखें, म्यूजिक सुने, डांस करें, सूदिंग ऑफ माइंड, कुछ ऐसा करें जिससे कि मन शांत हो। रोमांस है, पैशन है। <laughs> ओके, ये कार्ड बहुत कम आता है आई थिंक। पैरेट कपल यहाँ पर आया है, बहुत कम आता है आई थिंक। Then we, अरे बाप रे, कपल किसिंग, कौन प्लीजेंट ट्रिप, तो किसी ट्रिप पर आप अपने पार्टनर के साथ जा सकते हैं, कोई नहीं है तो कोई आपको मिलने वाला है उनके साथ जा सकते हैं। फैमिली टाइम है, फैमिली के साथ में समय बिताएंगे। हार्मनी इन रिलेशनशिप, आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा होने वाला है। आप मैरिड हो, अनमैरिड हो, कमिटेड हो, एंगेज्ड हो, जो भी है, रिश्ता आपको बहुत सुंदर जाने वाला है गाइस। पैसा तो है ही, क्योंकि यहाँ पर तीन बारी मनी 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 लिखा है, तो पैसा तो है ही, साथ में आपके पार्टनर के साथ में बहुत अच्छी बनने वाली। दो बारी कपल कार्ड आ गए हैं यहाँ पर। रैबिट का यहाँ पर ब्लैक एंड वाइट रैबिट का कार्ड है। Fertility, overcoming fear, project will move ahead. तो कोई प्रोजेक्ट रुका हुआ है ना तो वो आगे बढ़ेगा और नयापन आप देखने को आपको मिलेगा, और कोई भी डर है उससे बाहर निकलोगे। ब्यूटीफुल वुमन, फेमिनिन एनर्जी है, प्रपोजल ऑन वे है, न्यू पर्सनल और प्रोफेशनल पार्टनरशिप। तो ये है भाई, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा रोमांस यहाँ पर आपके लिए निकल कर आ रहा है। और देख लेते हैं क्या है आपके लिए। <laughs> It's time to release negativity. किसी भी तरीके की नेगेटिविटी है उसको आप बाहर निकालें, अभी निकालें, क्योंकि अभी भी आप रीडिंग देख रहे होंगे तो नेगेटिविटी से हो सकता है भरे हों कि नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि इसको आप बाहर निकालो। Don't let your past hold you back. Past में जो भी हुआ है वो हो गया, उसको छोड़ दो, जो नया आ रहा है उसको एक्सेप्ट करो, ओके, और उसे सेलिब्रेट करो। A new start is coming, क्योंकि नया स्टार्ट हो रहा है, सब कुछ नया है, तो नएपन के साथ में इसको एंजॉय करो। Don't let pride get in your way, और अपने प्राइड को बीच में ना आने दें, ठीक है। अगर अपनी तरफ से आपको कदम बढ़ाना है तो अपनी तरफ से भी बढ़ा सकते हैं। गुड फॉर यू। देख लेते हैं guidance क्या है, क्या आपको करना है और नहीं करना है। Let's see.
चूज टू हील, खुद को हील करने का इस महीने डिसाइड करें, चाहे वो इमोशनल हीलिंग है, फिजिकल या मेंटल हीलिंग है, तो कैसे भी करके हील करें, ठीक है। योगा, मेडिटेशन, मेडिसिन, जो भी आपको ठीक लगता है। दूसरा, लिव इन द मोमेंट। बहुत ज्यादा future को ना सोचकर जो पल है उसको जीने का थोड़ा प्रैक्टिस करें, क्योंकि इससे ना आपका future भी ब्राइट होगा। अगर आप बहुत ज्यादा future का सोचकर लड़ाई झगड़ा करते हो, आर्गुमेंट्स में फंस जाते हो, तो आपका प्रेजेंट भी बर्बाद हो जाता है, future का भी कोई भरोसा नहीं रहता। सो, जो मोमेंट है उसको जी भर के जीना है, खुश रहना है, दूसरों को भी खुश करना है, और इससे आपके future की भी अच्छी पॉसिबिलिटीज बन जाती हैं। तो क्या पता अभी जो आपके काम अटके हैं वो इसी वजह से अटके हैं क्योंकि आप future का ज्यादा सोच रहे हो, अपने प्रेजेंट को भी कहीं ना कहीं आर्ग्यूमेंट्स के चलते बर्बाद कर लेते हो। तो future के सोचने की जब बात आती है तो बुरा लगता है कि अरे यार कौन ही सोचे, जब अभी ये हाल है तो आगे क्या होगा, राइट। तो अभी प्रेजेंट को अच्छा बनाओ, फिर future की प्लानिंग हो ही जाएगी खुद ब खुद, ठीक है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care of your bye bye. Hi guys, तो अगर आप आते हैं अर्थ साइन में, यानी कि आपकी राशियां हैं कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस, तो चलिए देखते हैं कैसा रहेगा अप्रैल का महीना आप सभी लोगों के लिए। क्या कुछ आप रिसीव करने वाले हैं, क्या कुछ आप सीखने वाले हैं, क्या कुछ है guidance आपके लिए। Let's see. Capricorn, Virgo, Taurus, Capricorn, Virgo, Taurus, Capricorn, Virgo, Taurus, Capricorn, Virgo, Taurus. यहाँ पर सबसे पहला कार्ड आया है दी मैजिशियन का। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप इस एनर्जी को जरूर से अफर्म करें, कमेंट में लिखें और अपनी डायरी में भी जरूर से लिखें। पहला कार्ड ही आप लोगों के लिए इतना सुंदर आया है, इतना पॉजिटिव आया है। सो आई थिंक आप सभी लोगों को ग्रेटफुल होना चाहिए, ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करना चाहिए यूनिवर्स के लिए। सो मैजिशियन का कार्ड हमेशा बोलता है कि कुछ भी आपके लिए इम्पॉसिबल नहीं है, आप जो भी चाहते हो आप पा सकते हो, वो कैपेबिलिटी है आपके अंदर, आप इतने टैलेंटेड हो। हाँ, आपको पता है या नहीं वो अलग बात है। सो मैजिशियन के कार्ड के साथ ये भी बोलते हैं कि भाई ये जानने की कोशिश करो, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आप किसी गलत ट्रैक पर हैं और उस ट्रैक पर आगे बढ़ने की वजह से आप अपनी खूबियों को भूले जा रहे हो और आप परेशान हो रहे हो, लोगों को शिकायतें कर रहे हो कि आपका काम पूरा नहीं हो रहा, यूनिवर्स आपकी नहीं सुन रही, भगवान आपकी नहीं सुन रहे। ऐसा तो नहीं कि आपके प्रयास ही गलत है या फिर आप प्रयास सही जगह पर लगा ही नहीं पा रहे।
सो, इस कार्ड को देखते हुए मैं कहूँगी कि April का जो महीना है वो पूरी तरीके से आपके कंट्रोल में रहेगा अगर आपने ठीक से कंट्रोल में रखा तो। मैजिशियन का कार्ड कहता है कि कोई भी आपकी विश हो, छोटी है या बहुत बड़ी है, कोई भी विश हो, कोई भी ड्रीम हो, आपका वो पूरा होना ही होना है April के महीने में। तो सबसे पहला कार्ड तो यही आपको बताता है। आगे के कार्ड्स हम निकालते जाएँगे और देखते जाएँगे और क्या कुछ मैसेजेस है फॉर you, क्या कुछ guidance है। We have king of pentacles. Again बहुत ही पॉजिटिव कार्ड आपके लिए आया है जो कि अबंडेंस की बात करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करता है, अथॉरिटी की बात करता है, रिस्पेक्ट uh, की बात करता है, नेम एंड फेम की बात करता है, पोजीशन की बात करता है। तो ये सब कुछ आप रिसीव करने वाले हैं April के महीने में। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर जो कि मैंने कहा रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करता है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आने वाली हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि घर की जिम्मेदारी उन पर आ जाए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनकी शादी की बात पक्की हो जाए या शादी ही हो जाए या एंगेजमेंट हो जाए। कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आ, हो सकता है उनको किसी को कमिटमेंट देना पड़े, या ऐसा भी हो सकता है कि उनको कमिटमेंट मिल जाए। अगर आपको कमिटमेंट मिल जाती है तो उसे भी संभालना एक जिम्मेदारी है। तो कोई ना कोई जिम्मेदारी आपको April के महीने में पक्का मिलने वाली है with respect, love and stability. Yes, अगला कार्ड देखते हैं क्या है आप सभी लोगों के लिए, और फिर जो भी ओवरऑल एनर्जी होगी वो मैं आपसे शेयर करूँगी। और यहाँ पर है जस्टिस। सो अगर यहाँ पर ऐसे भी लोग हैं जो कि चाहते हैं कि उनको जस्टिस मिले, लाइक अगर आप किसी कार्मिक साइकिल से गुजरे हैं किसी व्यक्ति के साथ में और आपको लगता है कि उस व्यक्ति ने आपके साथ गलत किया एंड वो अभी बहुत एक खुशहाल जिंदगी बिता रहा है या बिता रही है और आप तकलीफ में हो, तो उस व्यक्ति को भी ये महसूस होना चाहिए, इस बात का एहसास होना चाहिए कि उसने आपके साथ क्या किया और जो उसने किया वो कितना दर्दनाक था। तो हाँ, आपकी ये जो प्रार्थना है वो कहीं ना कहीं सुनी गई है और उस व्यक्ति को भी एहसास होगा। एक्चुअली एहसास सभी को होता है, बट बहुत से लोग हैं जो वापस आकर आपसे माफी मांगते हैं और बहुत से लोग ऐसे हैं जो माफी नहीं मांगते। अंदर गिल्ट रहता है लेकिन ईगो इतना उनका बड़ा होता है कि वो वापस जाकर माफी मांगना उनको लगता है कि नहीं, ये नहीं हमसे हो पाएगा।
आपके केस में ये है कि हो सकता है वो व्यक्ति वापस आकर आपसे माफी मांगे, और ऐसा भी हो सकता है कि उसकी लाइफ में जो भी अप्स एंड डाउन्स हो रहे हैं उनके बारे में आपको पता लगे अप्रैल के महीने में। दूसरा, ये कार्ड बैलेंस की भी बात करता है, तो जिस बैलेंस को आप खोजना चाहते हो आपके जीवन में, आप चाहते हो कि you know professional life, personal life आपकी बैलेंस्ड हो, स्पिरिचुअल जर्नी भी आपकी बैलेंस्ड हो, health आपकी अच्छी रहे, पेरेंट्स के साथ में भी आपके संबंध अच्छे रहें, आपके पार्टनर के साथ भी संबंध अच्छे रहें, तो वो भी आप कहीं ना कहीं अप्रैल के, के महीने में अचीव कर पाओगे। जस्टिस का जो कार्ड है वो कार्मिक साइकिल्स के बारे में भी बात करता है, तो कोई भी ऐसा कार्मिक साइकिल जो कि रिपीट होता रहता है आपके जीवन में, उसके एंड होने के चांसेस अप्रैल मंथ में हैं। जस्टिस का कार्ड अच्छे कर्मों और बुरे कर्मों की भी बात करता है, तो कोशिश करिएगा कि अप्रैल के महीने में ज्यादा से ज्यादा चैरिटी करना, लोगों की हेल्प करना, जो अच्छे काम है वो करिए, ठीक है। ज्यादा गुस्से में रहना, किसी को you know घमंड दिखाना, अपने ईगो को बूस्ट करना या गाली गलौच करना, ये सारी चीजें आपने नहीं करनी है। आप जितना ज्यादा दूसरों को ब्लेम करोगे उतना ही ज्यादा प्रॉब्लम्स आपके लिए आप क्रिएट करते जाओगे। ऐसा बोला जाता है कि जब हम किसी को गाली देते हैं ना, या किसी के लिए बुरा बोलते हैं, तो उस व्यक्ति का जो बैड कर्मा है वो हमारे कर्मों में ऐड हो जाता है और हमारा जो अच्छा कर्म है वो उसके हिस्से में चला जाता है। दैट्स वाई मैं सभी लोगों को बोलती हूँ कि गुस्से पर काबू पाओ, क्योंकि गुस्से में आप लोग ये करते हो, गालियां देते हो, बदुआएं देते हो, दूसरों से बुराइयां करते हो किसी व्यक्ति की। मान लो आप किसी को जानते हो जो आपको अच्छा नहीं लगता, आप उससे कुछ नहीं कह पा रहे, लेकिन उसकी बुराइयां किसी और से जाकर कर दी, तो अगर ये सब कुछ करते हो ना, तो कहीं ना कहीं आपके खाते में उस व्यक्ति के बुरे जो कर्म रहे होंगे इस जन्म के या पिछले जन्म के, वो आप उससे ले लेते हो कि लाओ हमें दे दो। तो आप देखने में तो ये है कि आप उनकी बुराइयां कर रहे हो, गालियां दे रहे हो, लेकिन उनका कहीं ना कहीं भला हो रहा है इसमें, ठीक है। तो ध्यान रखना है इन सारी चीजों का अप्रैल के महीने में, क्योंकि इसका असर पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैजिशियन भी है यहाँ पर साथ में। अगर मैजिशियन का कार्ड आया है तो इसका मतलब है हो सकता है आपको ट्रिपल वन या ट्रिपल टू या इलेवन इलेवन ये नंबर्स बहुत दिख रहे हों। इसका मतलब है कि आप कुछ भी सोचोगे वो आपके साथ होगा, ठीक है। तो अच्छा सोचिए, ऐसा नहीं है कि दूसरे के बारे में आप गलत सोचोगे, अपने लिए अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, उनका गलत हो जाएगा, नहीं। <laughs> आप उनके लिए गलत, क्योंकि विचार तो आपके मन में चल रहे हैं ना, तो आप जिस ऑरा में रहोगे ना वही आप अचीव करोगे। तो खुश रहिए, अच्छा सोचिए, खुद के लिए भी दूसरों के लिए भी, ओके। <clears throat> और यहाँ पर है दी एम्पेरर। अगेन यहाँ पर ओहदे की बात होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात होती है।
ओके, ऐसा भी हो सकता है कि बहुत से लोगों को ना गुड न्यूज मिल जाए। मतलब आप चाहते थे फादर बनना या ममा बनना, तो आपकी विश अप्रैल के महीने में पूरी हो जाएगी। आपको कोई बड़ी वेबसाइट बनवानी है, कोई कंपनी खड़ी करनी है, अगर ऐसा कुछ आपका प्लान है, अभी कोई प्लानिंग ऐसी चल रही है ना, तो इस पर आप काम कर सकते हो अप्रैल के महीने में, ठीक है ना। बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए समय। पर्सनल लाइफ देखूं या प्रोफेशनल लाइफ देखूं, दोनों में ही ना प्रैक्टिकलिटी दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि अप्रैल के महीने में आपके जो भी फैसले होंगे वो बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल होकर होंगे, इमोशनल होकर नहीं। आप ये आपका पास्ट एक्सपीरियंस रहा है कुछ ऐसा इसकी वजह से, या फिर परिस्थितियां ही ऐसी होंगी जहां पर इमोशंस का कुछ लेना देना नहीं है। तो सारे ही जो कार्ड्स मैं देख रही हूँ, जो ओवरऑल एनर्जी देख रही हूँ, वो कहीं ना कहीं यही मैसेजेस दे रही है कि बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल होकर आप सोचने समझने वाले हो और फैसला करने वाले हो, जो कि कहीं ना कहीं सही भी है। जैसे कि आपकी तरक्की होते हुए मैं देख रही हूँ आपकी प्रोफेशनल लाइफ में, तो वहां पर देख रही हूँ कि आप बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल होकर, लॉजिकल होकर फैसले ले रहे हो। That's why आपकी तरक्की होगी, ठीक है। प्रमोशन हो सकता है या कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकता है, या अगर अभी आप कुछ नहीं कर रहे हैं तो आपको जो जॉब मिलेगा या जो पार्टनरशिप मिलेगी जिससे कि आप बिजनेस शुरू कर पाओगे, वहां पर प्रैक्टिकलिटी है, फ्रेंडशिप नहीं है, इमोशंस नहीं है, ये सारी चीजें आपने नहीं रखी हुई है। वहीं अगर आपके पर्सनल लाइफ की मैं बात करूं तो वहां पर भी अगर आप पार्टनर चूज कर रहे हो, कुछ लोगों के लिए मैं देख रही हूँ कि शादी वगैरह की प्लानिंग हो रही है, रिश्ता पक्का हो रहा है, एंगेजमेंट हो रही है, या मान लो आप किसी को पसंद करते हो, लव मैरिज ही है, लव मैरिज है, बट वहां पर भी कहीं ना कहीं लॉजिकल चीज, चीजों को ना लॉजिकली देखने का प्रयास किया जा रहा है। पार्टनर भी हम बनाएंगे तो क्या क्या चीजें रहनी चाहिए, मतलब तब वो शादी टिक पाएगी। लव मैरिज ऐसा नहीं कि बस देखा और प्यार हो गया, वैसा नहीं है। सोच समझ कर कि ठीक है मुझे ये पसंद है, मतलब पसंद से शुरू है, पसंद है फिर you know date wait किया, फिर डिसाइड किया, तो वो चीज है यहाँ पर। तो बहुत ही एक प्रैक्टिकल अप्रोच रहेगी अप्रैल में आप सभी लोगों की, और जो कि अच्छा है। मतलब यूनिवर्स का ये कहना है कि अच्छा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है बॉटम ऑफ the deck. तो थोड़ा सा एक प्लानिंग बनाकर अगर आप आगे बढ़ते हो ना, तो एक बेहतर रिजल्ट आपको मिलेगा यूनिवर्स की तरफ से, ऐसा है। एक्चुअली क्या हो जाता है ना कि जब हम बहुत ज़्यादा इमोशनल अपने अपने मैनिफेस्टेशन के लिए इमोशनल हो जाए ना, तो अगर वो चीज़ पूरी नहीं होती है ना तो फिर हम बहुत ज़्यादा निगेटिविटी से घिर जाते हैं, क्योंकि हमारा मन वहाँ पर लगा हुआ है। तो इनिशियली तो हमें कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली ही इसको हैंडल करना है। देन जब हम ये सीख जाते हैं कि हमें अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल करना है, देन इमोशनली भी इन्वॉल्व होना होता है। सो, अभी मुझे नहीं पता आपका इनिशियल स्टेज है या फिर आप बहुत आगे निकल आए हो, लेकिन प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहे हो और हर जगह से मुझे यहाँ पर आपके लिए तरक्की ही तरक्की दिख रही है। तो ये अच्छा लग रहा है देखकर, चाहे आपकी अप्रोच जो भी हो। Just a minute guys. Alright guys, okay, तो यहाँ पर है पेशेंस नंबर सिक्सटीन, उसके बाद है second chakra, okay, then we have hostilities twenty six, six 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 सभी में आ रहा है, angel of balance, okay. <clears throat> Okay, so April में आप सभी लोगों के लिए मैं देख पा रही हूँ कि जो भी आपने मैनिफेस्ट किया होगा पिछले तीन महीनों में, ठीक है, तीन महीने का डेटा यहाँ पर निकल कर आ रहा है। पिछले वाले तीन महीने में आपने जो भी मैनिफेस्ट किया हो, चाहे वो आपकी डेस्टिनी को लेकर कुछ आपने मैनिफेस्ट किया, आपने डिसाइड किया कि आपको आपकी डेस्टिनी चेंज करनी है, कुछ ऐसे प्रयोग आपने किए जो कि मान लीजिए आपकी किसी ने कुंडली देखी और आपको बोला कि आप जॉब मत करिए, आप बिजनेस करिए, आपके लिए बिजनेस अच्छा है, ठीक है, तो आप जॉब के लिए ट्राई कर रहे हो, उसका उल्टा कर रहे हो, टू अंडरस्टैंड कि किस तरीके से ये चीज काम करती है। अगर हमें बोला गया कि यहाँ पर कोई सक्सेस नहीं है, तो अगर हम उस तरफ ट्राई करते हैं तो क्या होगा, कुछ ऐसा किया जरूर गया है यहाँ पर। तो जो भी आपने एक्सपेरिमेंट्स करे हैं ना टू चेंज योर डेस्टिनी, उसका आउटकम आपको अप्रैल में देखने को मिल जाएगा और जो कि बहुत ही पॉजिटिव है। और ये मैं सभी लोगों से कहती हूँ कि आप ट्राई करना बंद ना करें। मैंने आई थिंक इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों को बताया था, I don't know किस में बताया था, कि मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जिनके हाथ की लकीरों में ऐसा था कि एजुकेशन नहीं है, बट then उन्होंने अच्छी खासी डिग्री पा ली और बाद में जब उनका हाथ देखा तो उनके वो जो हम लकीरें बोलते हैं ना, वो बन चुकी थी। तो ऐसे ऐसे लोगों को भी मैंने देखा है, मैंने दूसरों से सुना था, देन सामने से भी मैंने देखा, you know. तो ऐसी चीजें होती है, ऐसा नहीं है कि जो चीज लिख गई वो बदल नहीं सकती, आप अपने कर्मों से बदल सकते हो बहुत सी चीजों को। तो जो लोग ये बोलते हैं ना कि अब हम कुछ नहीं करेंगे, हमने गिव अप कर दिया, रोने लग जाते हैं, दैट्स वाई मैं उनको थोड़ा पुश करती हूँ, या आप कह लो कि थोड़ा सा आ, मैं उनसे गुस्सा करती हूँ, सो दैट वो समझे। जैसे घर वाले करते हैं ना कि अगर कोई बच्चा रो रहा है तो घर में फिर पहले प्यार से समझाते हैं, फिर गुस्सा करके समझाते हैं कि भाई ये समझे कि इसको आगे क्या करना है, रोने से कोई फायदा नहीं है। तब मैं गुस्सा करती हूँ कि नहीं करना है ऐसा, क्योंकि इससे काम बिगड़ेगा, बनेगा नहीं। आप ट्राई करो, आप फिर से करो, होगा। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपने अप्लाई करी है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब मैं प्राउड फील कर रही हूँ कि यार ऐसे भी लोग हैं। तो उसका आउटकम आपको मिलेगा अप्रैल के महीने में, ठीक है। तो आपका जो धैर्य है ना, उसका फल आपको मिलेगा। जो हम बोलते हैं ना धैर्य का फल मीठा है, वो चीज़ है। साथ ही साथ आपको धैर्य का जो कॉन्सेप्ट है वो भी समझ आएगा। जो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि यूनिवर्स देती है लेकिन अपने समय पर देती है। तो जब ये आउटकम आपको मिलेगा ना, जो भी आपने चाहा था वो चीज़ आपको मिलेगी, तो आपको समझ आएगा कि हाँ आगे से मुझे क्या करना है, जो मुझे चाहिए मुझे मैनिफेस्ट करना है और उसके बाद सरेंडर कर देना है, वो चीज़ खुद मेरे पास चल कर आएगी। जितना हो सके काम रहने की कोशिश करो, जितना शांत रहते हो, जितना सरेंडर की स्थिति में रहते हो, उतना ही जल्दी आपका काम होता है। जितना आप वेट करोगे, जितना बेचैन रहोगे, एंजाइटी में रहोगे, उतना ही ज्यादा लेट होगा, ठीक है, हमेशा याद रखो। दूसरा मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि अगर आपको बहुत ज्यादा गिल्ट था या बहुत ज्यादा आपको शर्म आती थी खुद को लेकर, अपने लुक्स को लेकर, या फिर अपने काम को लेकर, या बातचीत के तरीके को लेकर, या अपने पास्ट को लेकर, तो उस गिल्ट से, उस शर्म से आप बाहर निकल रहे हो। और जो आपने बाउंड्रीज सेट कर रखी थी ना कि किसी से बात ही नहीं करोगे, किसी से आ, कुछ डिस्कस ही नहीं करोगे, या रिलेशनशिप में नहीं आओगे, या फ्रेंडशिप नहीं करोगे, या भरोसा नहीं करोगे, तो उससे आप बाहर निकल रहे हो। ऐसा नहीं है बाउंड्रीज आप तोड़ रहे हो, लेकिन हाँ ऐसी भी बाउंड्रीज नहीं बनाई हुई हैं कि अच्छे लोग भी नहीं आ पाए। ये मैं हमेशा लोगों को बोलती हूँ कि बाउंड्रीज सेट करो, लेकिन इस तरीके से कि पहचान आप करते रहो, ये नहीं कि किसी को भी नहीं आने देना है। कई बार लोग ऐसा करते हैं कि बिल्कुल बाउंड्रीज सेट कर ली कि कोई आपकी लाइफ में ना आए तो अच्छे लोग भी नहीं आ पाते उन कोई में, ऐसा हो जाता है। तो वो नहीं करना है, आपको पहचान करना है कि किसको आने देना है, किसको नहीं आने देना है। वो बाउंड्री सेट करो जिसमें एक गेट भी हो, ऐसी बाउंड्री सेट ना करो जिसमें दरवाजा ही नहीं है, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं अप्रैल के महीने में आप कर रहे हो, एक बैलेंस ढूंढने की कोशिश कर रहे हो जो कि बनता हुआ भी दिख रहा है, बहुत से लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आप इजिप्ट या किसी भी ऐसी जगह पर जाओ जहां पर you know hill stations वगैरह कुछ हों, या ऐसी जगह हो सकती है जहां पर मेडिटेशन, योगा, इन चीज़ों के बारे में बहुत जानकारी दी जाती हो, या कोई ऐसा नया कोर्स आप करो, कोई डिग्री पाने की कोशिश करो। ऐसा भी हो सकता है कि किसी के साथ में आपका you know contract हो जाए और उस कॉन्ट्रैक्ट के चलते आपको कहीं जाना पड़े, तो जहां पर आप जाओगे वहां जाने के बाद में आपकी जर्नी में एक बड़ा बदलाव आएगा। तो कोई ट्रेवल है, कोई जर्नी यहाँ पर जरूर है, और ये मुझे लग ही रहा था एंड I think आपके लिए कार्ड भी है जर्नी का। तो ट्रैवल करते हुए भी मुझे आप लोग दिखाई दे रहे हो अप्रैल के महीने में। और ये जो जर्नी है, ये जर्नी सिर्फ वो नहीं है मतलब ट्रैवल करना, ये आपकी लाइफ जर्नी है, ये स्पिरिचुअल जर्नी है। तो वहां पर भी कहीं ना कहीं आप तरक्की करते हुए दिखाई दे रहे हो। इसके अलावा और क्या है, let's see. <clears throat> Then we have look at the bigger picture, full moon in Sagittarius, and we have time to release negativity. वो तो आप कर ही रहे हो। Full moon in Scorpio, fire and water. <laughs> Be bold and make the first move. तो आपको बोला गया है अप्रैल का मंथ बहुत अच्छा है आपके लिए। भविष्य का सोचिए और आगे चल निकलिए, ठीक है। अपनी तरफ से प्रयास करिए और आगे बढ़िए। कोई और कुछ आकर करेगा इसका इंतजार मत करिएगा। अप्रैल का मंथ आपके लिए लकी मंथ साबित होगा अगर आप अपनी तरफ से कदम बढ़ाते हैं और आगे चल निकलते हैं। इसीलिए सबसे पहला कार्ड आपके लिए मैजिशियन का आया था। तो अप्रैल का पूरा महीना आपके कंट्रोल में रहने वाला है, चाहे आप रिलेशनशिप की बात करें, चाहे आप आपके प्रोफेशनल लाइफ की बात करें, बिजनेस की, जॉब की, पैसे की, पेरेंट्स की health की, आपके health की, कमिटमेंट की, सेपरेशन की, यूनियन की, सब कुछ जो आप चाहते हो आपको मिलेगा, लेकिन आपको अपनी तरफ से कुछ प्रयास करने होंगे। आप किसी से मिलने के लिए जाएं, किसी गाइड के पास, किसी हीलर के पास, किसी एस्ट्रोलॉजर के पास, किसी मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारे में, कहीं पर भी आप शुरुआत करिए, ठीक है ना। ये आपके लिए यहाँ पर मैसेज है। Then we have okay new beginning, तो यहाँ पर नई शुरुआत हो रही है अप्रैल के महीने में आपके लिए। अनस्टॉपेबल, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि इस बारी अगर आप चले तो आप रुकोगे नहीं, तो इस वाली एनर्जी में आप आने वाले हो। और ये सॉन्ग भी है, राइट, आप इसको सुनिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा।
ब्रेवरी एंड पावर तो आप महसूस करने वाले हैं खुद के अंदर। And sure success overcoming fear, यहाँ पर भी निगेटिविटी एंड फियर के मैसेजेस थे और यहाँ पर भी वही है। सो, निगेटिविटी को छोड़कर आप uh, डर को छोड़कर आगे निकलने वाले हैं और जिससे कि बिल्कुल आपको सक्सेस मिलने वाली है। जो लोग निडर होते हैं उनको सक्सेस मिलती ही मिलती है। दूसरा यहाँ पर गणपति बप्पा का मैसेज है आपके लिए, overcoming difficulties, overcoming fear and difficulties. तो जो भी परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, उनसे बाहर निकल रहे हैं, डर से बाहर निकल रहे हैं, विजडम कहीं ना कहीं गेन कर रहे हैं एंड ऑस्पिशियस टाइम अहेड। तो आगे जो है बहुत ही शुभ दिन आपके जीवन में आने वाला है। अप्रैल के महीने से लेकर आने वाले तीन महीने आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे गाइस, तो बी रेडी, ओके। हो सकता है कि कोई फंक्शन हो, शादी, एक तो आपका तो मैंने बताया ही, हो सकता है किसी का बर्थडे है, तो इस तरीके के अवसर लगेंगे। किसी पूजा पाठ में आपको बुलाया जा सकता है, कुछ भी हो सकता है। Then we have white eagle, तो गोल अचीवमेंट, तो जो भी आपके गोल्स हैं उनको आप अचीव कर पाओगे अप्रैल के महीने में। मटेरियल गेन भी है, स्टेटस भी है, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। एम्परर का कार्ड देखकर एंड किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड देखकर कि कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा ओहदा, एक पोजीशन, एक स्टेटस मिलने वाला है। मटेरियल गेन यानी कि घर, कार, कोई भी व्हीकल आपको लेना है या आपको ज्वेलरी लेनी है या कोई भी जमीन आपको खरीदनी है या बेचनी है या कुछ भी ऐसा करना है, तो इसके चांसेस अप्रैल में बनते हैं। ठीक है, तो मटेरियल गेन्स में ये सारी चीजें आती है। इसके अलावा भी अगर आप कुछ समझते हो तो वो आपको मिलने वाला है। ठीक है, बहुत से लोगों की डेफिनेशन अलग-अलग होती है, मैंने देखा है बात करते हुए। तो जो भी आपको लगता हो कि ये मटेरियल गेन है तो वो आपको मिलने वाला है, राइट। मतलब कुछ लोगों के लिए love, रोमांस, ये सारी चीजें भी उसी में आती है, राइट। तो एनीथिंग, हैप्पीनेस एंड सक्सेस, तो सक्सेस का यहाँ पर दो बारी आपके लिए मैसेज आ चुका है, तो सक्सेस आपको मिलने वाला है अप्रैल के महीने में। एक कार्ड और हम यहाँ से लेंगे और इसके बाद आपके लिए guidance होगा। व्हाइट फीदर यहाँ पर आया है, यू आर सेफ आपको बोला जा रहा है, बिल्कुल सुरक्षित है। होप रखिए, फेथ रखिए आपके ड्रीम्स पर, जरूर से पूरे होंगे। शांति भी आपको मिलेगी। Rebirth and a newness in life, एक नयापन आपको आपके जीवन में अप्रैल के महीने में मिलने वाला है। सो इसको सेलिब्रेट करिए और इसको अफर्म करिए गाइस, भूलिएगा बिल्कुल भी नहीं। देखते हैं आपके लिए guidance क्या है अप्रैल मंथ के लिए, आपको क्या करना है या फिर क्या नहीं करना है। Let's see.
Notice that special person. अगर कोई व्यक्ति April के महीने में आपके जीवन में आता है और आपको कोई सलाह देता है आपके फाइनेंसेस को लेकर या आपके पर्सनल लाइफ को लेकर, आपके लुक्स को लेकर या आपके कनेक्शंस को लेकर, आपके पेरेंट्स को लेकर या कोई भी छोटी से छोटी या बड़ी सी बड़ी बात को लेकर कोई भी सलाह देता है ना, उस सलाह को जरूर से सुने। उसको मानना है नहीं मानना है वो बात की बात है, लेकिन पहले सुनो। तो मैं भी आपकी सुनने की आदत नहीं है, आपको लगता है आपको ज्यादा पता है, आपको सब कुछ पता है, हो सकता है आपको पता हो, लेकिन फिर भी जो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि गुरु आ, हमें, हम सभी लोगों को गुरु नहीं बनना है, हम सभी लोगों को एज ए स्टूडेंट अभी अपनी लाइफ जीनी है। अगर आप एक स्टूडेंट बनकर रहोगे ना तो ज्यादा से ज्यादा नॉलेज गेन कर पाओगे। अगर आप गुरु बन जाओगे ना तो अधूरे रह जाओगे। ओके, सो वही करना है। आपको पता है, अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई कुछ बोल रहा है ना, सुन लो। Okay, be mindful of conflict. अगर किसी से वाद विवाद होता है ना तो सामने वाले का पक्ष भी आपने सुनना है और उसके बाद ही कोई जवाब देना है। तो इसका मतलब है अगेन यहाँ पर दो कार्ड्स ऐसे आ गए हैं, शायद आप सुनने में बहुत अच्छे नहीं हो, या फिर आपको लगता है कि जो लोग बताने आते हैं वो ढंग की बातें आपको नहीं बताते, हो सकता है वो ऐसे बकवास करते हो, बट फिर भी सुन लो। ओके, आपके लिए April में जरूरी है, do it. So guys, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ढेर सारी किसियां। Love you all, bye bye.